तो आप सबको जोहार। और यहाँ पर एक खबर निकल कर आ रही है कि भाजपा प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव का हमला, जहां पर उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री जी झारखंड में ऑल is not well. चलिए देख लेते हैं क्या है यहाँ पर मामला। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने यहाँ पर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि आजाद भारत के इतिहास में ऐसा कभी भी नहीं हुआ है कि अपनी तमाम सुरक्षा को धत्ता बताते हुए एक राज्य का मुख्यमंत्री 40 घंटे तक लापता रहा। झारखंड में दो दिनों से जो रहा था वह किसी international best selling fiction novel की तरह है, इसकी कल्पना नहीं की जा सकती है। मुख्यमंत्री ने झारखंड की यहां पर 3.5 करोड़ जनता को 40 घंटे तक उनके हाल पर छोड़ दिया था। 40 घंटे के बाद मुख्यमंत्री सामने आए और कहा कि ऑल is well. आगे बोला जा रहा है कि प्रतुल ने कहा है कि नहीं मुख्यमंत्री जी, कुछ भी ठीक नहीं है, आप राज्य के मुखिया हैं, सरकार के मुखिया हैं, आपने जो शपथ ली है उसका पालन तो करना ही पड़ेगा, ये आपकी जिम्मेदारी है। आप बिना किसी जानकारी के लापता हो गए थे, आप 40 घंटे कहाँ रहे? बड़ा सवाल यह है कि आप राज्य की जनता को इस तरह बेसहारा कैसे कर सकते हैं। प्रतुल शाहदेव ने कहा है कि हमारे मुख्यमंत्री ने एक सीएम की तरह व्यवहार नहीं किया, वह ऐसा व्यवहार कर रहे थे जैसे कोई भगोड़ा करता है। यह बेहद दुखद है। आगे बोला जा रहा है कि हेमंत सोरेन पर सस्पेंस से राजनीति में उबाल। झारखंड भाजपा के प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव का यह बयान हेमंत सोरेन पर बने सस्पेंस के बाद आया है। दरअसल शनिवार को हेमंत सोरेन दिल्ली के लिए रवाना हुए। सोमवार को ईडी की टीम दिल्ली स्थित उनके सरकारी आवास पर उनसे पूछताछ करने के लिए गई। हेमंत सोरेन अपने सरकारी आवास पर नहीं मिले। टीम ने यहां पर झारखंड भवन और उनके पिता शिबू सोरेन के आवास पर भी दबिश दी, यानी कि पूछताछ के लिए पहुंच गए। हेमंत सोरेन वहां भी नहीं मिले। आगे बोला जा रहा है कि ईडी के हवाले से न्यूज एजेंसी ने दी थी खबर। आगे बोला जा रहा है कि दिल्ली में हेमंत सोरेन के आवास पर ईडी की टीम के पहुंचने के बाद झारखंड की राजनीति में अचानक उबाल आ गया। भाजपा नेताओं ने यहां पर सीएम हेमंत सोरेन को लापता बताते हुए इसे मुद्दा बना दिया। आखिर सीएमओ से यहां पर ईडी को एक ईमेल के जरिए बताया गया कि 31 जनवरी को दिन में एक बजे सीएम आवास में आकर हेमंत सोरेन से पूछताछ कर सकते हैं। सोमवार से मंगलवार को दोपहर दो बजे तक सीएम का कोई अता पता नहीं था। इसी मुद्दे पर प्रतुल शाहदेव ने उन पर हमला बोला है। अब देखते हैं कि इसको लेकर आगे क्या कार्रवाई की जाएगी। जोहार।